भारतीय परंपरा अनुसार दही और छाछ के बगैर हमारा भोजन जो है वो अधूरा है। आज भी भारत में हर घर में खाना परोसते समय दही और छाछ को भी परोसा जाता है। बाज़ार में कई तरह के ब्रांड के दही मिलते हैं, पर फिर भी आज भी सभी लोग घर में ही दही और छाछ बनाना पसंद करते हैं। दही जो एक सुपर फ़ूड माना जाता है, जो हमारे स्वास्थ्य और सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो आज healthy dahi कैसे बनाते हैं, चलिए आज इस वीडियो में देखते हैं। आज अगर आप स्वादिष्ट और पौष्टिक दही बनाना चाहते हैं तो सबसे पहले तो आप दूध को मिट्टी के बर्तन में गर्म करें, क्योंकि अगर स्टील के बर्तन में दूध गर्म करते हैं तो 70 टू 80 परसेंट पौष्टिकता जो है वो नष्ट हो जाएगी। पर अगर मिट्टी के बर्तन में अगर आप दूध गर्म करते हैं तो इसकी पौष्टिकता जो है वो 100 परसेंट बनी रहती है। सभी को पता है कि दूध के अंदर विटामिन सी के अलावा सारे विटामिन्स रहते हैं, तो ये सारे विटामिन्स नष्ट ना हो जाए इसके लिए हमें मिट्टी के बर्तन का यूज़ ज़रूर करना चाहिए। मिट्टी के बर्तन में भी आयरन, मैग्नीशियम, कैल्शियम, सल्फ़र जैसे कई नेचुरल मिनरल्स होते हैं, जिसमें अगर हम ये मिट्टी के बर्तन में दूध गर्म करते हैं तो सारे मिनरल्स जो है वो इस दूध के अंदर आ जाते हैं। तो पौष्टिक दही जमाने के लिए पौष्टिक दूध का होना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पर दूध को मैंने मिट्टी के बर्तन में गर्म किया है और हल्का सा वार्म है, एकदम ठंडा नहीं है, थोड़ा सा गर्म रहेगा तभी हमें मिट्टी के बर्तन के अंदर इसे डाल देना है। मिट्टी के बर्तन में दही जमाने के लिए बाहरी तापमान का सही होना बहुत ज़रूरी है। मिट्टी के बर्तन में थोड़ा सा ज़्यादा ही वार्म दूध डालो, क्योंकि वैसे भी बर्तन के अंदर दूध बहुत जल्दी ठंडा हो जाता है। और सर्दियों के दिनों में ख़ास हमें जो जामन है, दही है, इसको पूरा एक चम्मच यहाँ पर लिया है मैंने। पर अगर यही जामन अगर आप गर्मी के दिनों में डालते हैं तो सिर्फ क्वार्टर जितना, यानी कि थोड़ा सा ही डालें। और अब अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब इसे हमें एक जगह पर रख देना है, जहाँ से हमें इन सर्दियों के दिनों में कम से कम 10 से 12 घंटे लगेंगे दही को बनने में। तो 10 से 12 घंटे तक हमें यहाँ पर हाथ नहीं लगाना है, इसे यहीं पर रहने देना है। और 10 से 12 घंटे के बाद एक बार चेक कर ले कि दही बनकर तैयार है।
मिट्टी की हांडी में बना हुआ दही ना सिर्फ हेल्दी है, बल्कि बहुत ही स्वादिष्ट है। दही का नियमित सेवन करने से कई सारे लाभ होते हैं, जैसे कि कोलेस्ट्रॉल बनने से रोकता है, बीपी को कंट्रोल करता है, हृदय को स्वस्थ रखता है। पर यह सब तभी होगा जब ये दही जो हमारा वो है पूरी तरह से पौष्टिक हो। दही एक बेहतरीन प्रोबायोटिक फूड है जो हमारे स्वास्थ्य और सौंदर्य दोनों के लिए सुपर फूड है। दही भारतीय थाली का महत्वपूर्ण हिस्सा है। इसमें दूध से भी अधिक कैल्शियम पाया जाता है, तो जिसे दूध पसंद नहीं है वो भी कैल्शियम की कमी को दही और छाछ का सेवन करके पूरी कर सकते हैं। दही शरीर को नई ऊर्जा देता है। दही का सेवन करने से शरीर की हड्डियाँ जो है वो मजबूत होती है। मिट्टी के बर्तन में दही जमाने से कई तरह के फायदे हैं। दही स्वास्थ्य और सौंदर्य के लिए सुपर फूड है। तो आज से हम एक आदत ज़रूर बदलेंगे और ये सुपर फूड वाला जो दही है स्वादिष्ट और पौष्टिक, उसे हम मिट्टी के बर्तन में ही बनाएंगे। और दही तो पौष्टिक है ही, पर दही में से बनी हुई छाछ भी उतनी ही पौष्टिक है। और ख़ासकर तब जब मिट्टी के बर्तन के अंदर हम जब दही और छाछ बनाते हैं तो मिट्टी की अपनी एक फ्लेवर जो होती है वो दही और छाछ के अंदर आ जाती है, तो ये और भी अधिक स्वादिष्ट बन जाता है। तो दही और छाछ जो हमारी हेल्थ के लिए सुपर फूड है, पर इसकी पौष्टिकता हमें तभी मिलेगी जब हम अपनी रूटीन की लाइफ में, रोज़ बरोज़ की लाइफ में थोड़ा सा बदलाव लाए और हम स्टील और नॉन स्टिक बर्तनों के बजाय हम मिट्टी के बर्तनों का यूज़ करें। तो मिट्टी के बर्तन में दही जमाना बहुत ही आसान है। ये मेरा रेगुलर यूज़ वाला बर्तन है, पर अगर आप नया बर्तन लेकर आते हो तो उसे सिर्फ आठ से दस घंटे तक पानी के अंदर भिगो कर रख देना है और बाद में निकालने के बाद सिर्फ एक दिन के लिए सूखने के लिए रख दे, बस। बाकी आप रेगुलर इसका यूज़ कर सकते हो। तो देखा आपने कि मिट्टी के बर्तनों में बनाए गए खाने में टेस्ट में बहुत ही फ़र्क आता है और हेल्थ में तो काफ़ी फ़र्क आता है। हम बहुत सारी कोशिशें करते हैं हेल्थ को फिट रखने के लिए, डाइट, एक्सरसाइज, जिम, विटामिन्स की गोली और भी न जाने क्या क्या, पर ये सब कोशिश के साथ अगर हम एक अच्छी आदत डाल दें और कम से कम दिन में एक बार मिट्टी के बर्तन में खाना बनाए, मिट्टी के बर्तनों का यूज़ करेंगे तो स्वाद और सेहत दोनों को ही पाएंगे। यदि आप सब भी स्वाद के साथ साथ अपने शरीर को स्वस्थ रखना चाहते हैं तो आज से ही अपने आहार में मिट्टी के बर्तन में बनाया गया दही और छाछ का इस्तेमाल करना शुरू कर दें। तो आप भी चाहते हैं स्वाद और सेहत को पाना तो अब से कम से कम दिन में एक बार मिट्टी के बर्तन में ज़रूर खाना बनाना। और हाँ, रोज़ बरोज़ की लाइफ में मिट्टी के बर्तन में खाना कैसे बनाते हैं जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे।